नमस्कार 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 दोस्तों, मैं Niklesh Jain Hindi chess base India channel पर आप सभी का हार्दिक अभिनंदन करता हूं। दोस्तों, कल रात खेले गए एम चेस रैपिड के सातवें राउंड में भारत के अर्जुन एरिगैसी ने आखिरकार Magnus Carlsen को हरा दिया। इससे पहले Magnus Carlsen को उन्होंने कभी भी जो है पराजित नहीं किया था। तो आइए देखते हैं क्या कुछ हुआ उस मुकाबले में। उससे पहले देखते हैं कि रैंकिंग क्या चल रही है अभी दो दिन के बाद। नोदिर बेग अभी भी नंबर वन पे चल रहे हैं, मामेदरोव नंबर दो पर हैं, कार्लसन नंबर तीन पर हैं, डूडा है नंबर चार पे, अर्जुन है नंबर पाँच पे और विंसेंट केमर हैं छः पर। तो अनीश गिरी सातवें नंबर पर हैं और गुकेश जो है वो आठवें स्थान पर हैं। यहाँ पर फिलहाल ये स्थिति है, जो कि सिलेक्शन की रेस पे जो लोग अभी चल रहे हैं टॉप एट की। विदित भी अच्छा खेल रहे हैं, हर दिन शुरुआत बहुत अच्छी कर रहे हैं। देखते हैं कि अंतिम दिन जो है वो कैसे समाप्त कर पाएंगे। वहीं आदित्य मित्तल ने भी काफ़ी प्रभावित किया है, कल तो उन्होंने विंसेंट केमर को ही पराजित कर दिया। तो काफ़ी कुछ आप कह सकते हो कि आ, चल रहा है चैंपियन चेस टूर में। लेकिन सबसे पहले वो वीडियो जिसका सबको इंतजार होगा, अर्जुन ने कैसे Magnus Carlsen को हराया। आप सभी को याद होगा कि जब पिछला टूर्नामेंट हुआ है उसमें जो फाइनल हुआ था अर्जुन और Magnus Carlsen के बीच, उसमें Magnus Carlsen ने अर्जुन को किसी भी मैच में खुलकर खेलने नहीं दिया था और एक तरफा मुकाबलों में हराया था। आप देखिए कि छः पाँच टोटल पाँच मुकाबले हुए थे जिसमें साढ़े चार आधा स्कोर था, तो बहुत बुरी तरह पराजित किया था। तो कहीं ना कहीं अर्जुन ने ये वापसी करके दिखाया कि वो एक ऐसे खिलाड़ी हैं जो अपने खेल पर काम कर सकते हैं, सीख सकते हैं अपनी गलतियों से और कम बैक कर सकते हैं। तो चलिए अब देखते हैं क्या कुछ हुआ इस मुकाबले में। तो शुरुआत यहाँ पे होती है इस खेल की। यहाँ पर अर्जुन सफ़ेद मोहरों से खेल रहे थे, और सॉरी हाँ, तो अर्जुन ने खेला डी फोर और Magnus Carlsen यहाँ पे जवाब देते हैं जी सिक्स खेलते हुए। नाउ ई फोर और डी सिक्स, तो ये जो है पिर्क बन गया, अभी पिर्क ओपनिंग पहुंच गई। Okay, knight C three, bishop G seven, bishop E three, main line यहाँ पे गेम जो है वो चलता रहा। कार्लसन ने खेला ए सिक्स, तो नाउ यहाँ पे अर्जुन खेलते हैं queen D two, now B five. Already जो है क्वीन साइड से आप देखिए कि पानों का, प्यादों का विस्तार शुरू हो गया है, तो वहाँ से आक्रमण करने की तैयारी है। बिशप को बी सेवन रख के खेलने की तैयारी है Magnus Carlsen की। सो, यहाँ पर अर्जुन जो है वो अपने डेवलपमेंट को कंप्लीट करते हैं और कैसल कर लेते हैं। ठीक है, हालांकि यहाँ पर F three, H four, A four ये ज़्यादा मेन लाइन है, पर उन्होंने कैसल चुना। और अब यहाँ पर Magnus Carlsen खेलते हैं बी फोर, जो कि काफ़ी कम खेला गया। यहाँ पर जो मेन लाइन है अभी क्या करता है कि ब्लैक यूजली अपना डेवलपमेंट कंप्लीट करता है बिशप बी सेवन खेल के या नाइट डी सेवन खेल के, बट यहाँ पर उन्होंने पहले बी फोर पॉन पुश किया और इस नाइट को ऊपर आने के लिए विवश किया नाइट डी फाइव पे। और अब वो खेलते हैं ए फाइव। अच्छा, ये जो लाइन है अगर आप डाटाबेस में जाएंगे तो टॉप लेवल पे तो कभी कोई गेम ही नहीं हुआ है, सिर्फ दो गेम आपको डाटाबेस में मिलेंगे बाईस सौ और इक्कीस सौ के खिलाड़ियों के।
तो यहाँ पर अर्जुन अब चाल चुनते हैं एच फोर और अर्जुन का कॉन्सेप्ट बड़ा क्लियर है कि भाई मेरा तो डेवलपमेंट तो ऑलमोस्ट हो चुका है, बिशप नाइट नहीं निकले यहाँ पे, लेकिन मेरा डेवलपमेंट ऑलरेडी हो चुका है, मेरा कैसल हो चुका है, आपका किंग सेंटर पे, आपके पूरे के पूरे जो मोहरे हैं वो घर पर ही हैं इस बिशप को छोड़ करके, तो क्यों ना मैं आपके ऊपर आक्रमण शुरू कर दूँ। ओके, यहाँ पर कार्लसन ने खेला एच सिक्स और ये नॉवेल्टी थी, मतलब इसके बाद अब कोई पोजीशन ऐसी खेली नहीं गई थी, ठीक है। एच सिक्स जैसी चालें आप तब खेलते हो कि भाई कभी अगर आप जी फोर और जी फाइव करो तो जी फाइव करो तो एच फाइव कर देंगे, एच फाइव करोगे तो जी फाइव करेंगे, मतलब ब्लॉक करने के लिए आपको एक आइडिया रहता है। और अभी आप अपोनेंट को कंफ्यूजन में रखोगे कि आप कैसल किस साइड करोगे। ओके, यहाँ पर अर्जुन सबसे पहले खेलते हैं एफ थ्री, यहाँ पर सपोर्ट करते हैं ई फोर के पॉन को, यहाँ पर जगह बनाते हैं क्वीन के लिए एफ टू पे, जी फोर चलने की प्लानिंग है उनके पास। So now knight D seven, now यहाँ पर अर्जुन खेलते हैं जी फोर, मैग्नस कार्लसन खेलते हैं ई सिक्स, नाइट एफ फोर पर लौटता है यहाँ पर, और वाइट अच्छा लग रहा है, स्ट्रॉन्ग लग रहा था already. Knight E seven, Carlsen अपने लगातार मोहरे निकलते जाते हैं और एक प्रकार से आपसे सवाल पूछते हैं कि आपको करो, आपको जिस तरह से अटैक करना हो। अर्जुन अपने किंग को बी वन पे ले जाते हैं, सुरक्षित करते हैं, और ये आप यहाँ पर Magnus Carlsen bishop B seven खेल देते हैं, नाइट जी टू। तो अर्जुन भी अपने जो मोहरे हैं उनको निकालने में लग जाते हैं। ये एक सिद्धांत है कि जब आपको अगर पोजीशन बहुत ज़्यादा समझ ना आ रही हो कि यहाँ पे कहाँ से आपको तोड़ना है, कहाँ से आगे बढ़ना है, तो सबसे पहला जो काम कीजिए भैया, अपने मोहरे जो है उसको खेल में ले करके आइए। अननेसेसरली कहीं से भी पॉन पुश करके या पोजीशन ओपन करने की कोशिश मत कीजिए अगर समझ नहीं आ रहा है, पहले आप मोहरों को डेवलप कर लीजिए। सो डी फाइव किया, ये ये कार्लसन का सेंटर पर पहला स्ट्राइक था। ओके, इसका जवाब नाइट जी थ्री से दिया अर्जुन ने और यहाँ तक पोजीशन बड़ी शानदार लग रही थी। अब आता है कार्लसन का मोहरा नाइट बी सिक्स, ऊपर की तरफ आ रहा है नाइट सी फोर पर। तो पहले से ही क्वीन को जो है ई वन पर एडजस्ट कर लेते हैं यहाँ पर अर्जुन इरगासी, और अब कार्लसन का मोहरा आ जाता है नाइट सी फोर, और अब यहाँ पर अर्जुन अपने बिशप को ही बचाते हैं और बिशप को सी वन पर ले जाते हैं, ठीक है, क्वीन डी सिक्स। अच्छा, ये वो मौका था जब जैसे जो आपका नियम कहता है कि जब किंग सेंटर पर हो तो सेंटर को सही समय पर तोड़ देना चाहिए। अब यहाँ पे क्या हुआ है कि उन्होंने अपने क्वीन को ऊपर लाके लॉन्ग कैसल की भी तैयारी जो है एक प्रकार से कर ली है, क्योंकि आपका किंग यही है तो ये जो बढ़े हुए पॉन है ये बहुत ज़्यादा नुकसान नहीं करेंगे ब्लैक को, बल्कि सपोर्ट करेंगे। तो कार्लसन अपने जो उनका एम था उसमें सक्सेसफुल हो गए थे। यहाँ पे जो सही एक एनालिसिस के बाद पता लगता है ई इंटू डी फाइव हो सकती थी चाल, जो कि इंटरेस्टिंग हो सकती थी, और यहाँ पे bishop into D five, knight into D five, knight से मारेंगे तो ई फोर स्क्वायर मिल जाएगा, तो pawn into D five, E five, उसके बाद एच फाइव। इस स्ट्रक्चर को जो है नुकसान पहुंचाने का काम हो सकता था। लॉन्ग कैसल करते सो एफ फोर, और ये एक्चुअली में वाइट के लिए ज़्यादा अच्छी पोजीशन होती। खैर मैच पे अर्जुन ने खेला रुक एच टू, अपने रुक को डबल करने की तैयारी की, उन्होंने लॉन्ग कैसल कर लिया। और अब अर्जुन ने बहुत सोचने के बाद जो है पोजीशन को, क्योंकि थोड़ा सा दबाव अर्जुन के ऊपर आ रहा था, ये बिशप स्ट्रांग हो रहा था, अगर यहाँ पर एक्सचेंजेस होते हैं तो ये बिशप भी खुल जाएगा, ये रुक और क्वीन का प्रेशर इस फाइल पे आ रहा था। तो अर्जुन ने क्या किया कि पोजीशन को क्लोज कर दिया ताकि ये जो भी हो सकता था वो सब बंद हो गया अपोनेंट का अटैक। ओके, हालांकि ये थोड़ा पैसिव डिसीजन था, मतलब कि आपने भी जो आपके भी मोहरे की जो पोजीशनिंग है उससे आपको भी जो डायरेक्ट फ़ायदा मिल रहा है, जैसे कि अभी ये नाइट देख लीजिए, ये नाइट देख लीजिए, ये क्वीन देख लीजिए, ये, तो इनका जो, और ये बिशप देख लीजिए, तो इनका जो काम था वो अब फिर से आपको रीसेट करना पड़ेगा। ओके, क्वीन बी सिक्स किया यहाँ पर Magnus Carlsen ने। तो अब अर्जुन खेलते हैं सी थ्री, वो ब्रेक करना चाहते थे पोजीशन को। नाइट सी सिक्स, यहाँ पर Magnus Carlsen अपने एक और पीस को लेके आते हैं, तो अर्जुन अपने किंग को हट जाते हैं क्योंकि पता था कि बी फाइल पे ऑपरेशन तो कुछ ना कुछ होगा। और अब कार्लसन लेकर के आते हैं ए फोर। अर्जुन खेलते हैं नाइट डी थ्री, अटैक करते हैं बी फोर के पॉन को कि वो नाइट से मार सकते हैं। तो यहाँ पर Magnus Carlsen अपना जो मोहरा अभी उधर काम नहीं कर रहा उसको घुमाते हैं किंग साइड, एफ एट पे लेके आते हैं। अच्छा, ये जो खासियत है, आप जब भी कार्लसन का गेम देखें या जो भी टॉप प्लेयर का गेम देखें, कि किस तरह से उनको ये पता रहता है कि मोहरे की ज़रूरत कब कहाँ है। जैसे उसका जहाँ एक जगह काम बंद होता है वो दूसरी जगह कैसे इस्तेमाल किया जा सकता है, उन लोगों का दिमाग इस पर लग जाता है, शुरू हो जाता है। तो जब भी आप किसी बड़े प्लेयर का मैच देख रहे हैं, चाहे आप अर्जुन गुकेश का भी देख रहे हैं, हमेशा देखिए कि वो मोहरों को कैसे मैन्यूवरिंग करते हैं, कैसे जगह बदलते हैं उसकी, उससे आपको अपना खेल सुधारने में बहुत मदद मिलेगी। ओके, तो अब यहाँ पर अर्जुन के पास जो था, यहाँ तो सब ब्लॉक है, सेंटर वेंटर ब्लॉक है, तो उनके पास एक ही आइडिया था, एफ फोर एफ फाइव करके इस स्ट्रक्चर को ब्रेक करने की कोशिश जो है वो की जाए। ओके, यहाँ पर उन्होंने खेला बिशप ए सिक्स और इसके ठीक इमीडिएटली जो है यहाँ पर आगे बढ़ते हैं, एफ फाइव खेलते हैं Arjun. Now pawn into C three, pawn into C three, और ये वो मोमेंट था जब शायद जी इंटू एफ फाइव मार देना चाहिए था Magnus Carlsen को, और इस तरीके से चेस खेलना चाहिए था नाइट ए फाइव ले जाके। लेकिन आ, उन्होंने खेला किंग डी सेवन, और उनका एक्चुअली आइडिया बड़ा क्लियर था कि ये रुक को यहाँ लाना और ये चेकमेट का पूरा प्लान है। लेकिन यहीं पे गलती होती है क्योंकि F into E six with the check आ रहा है, मतलब आपको अभी वहां पे आपको मारना ही पड़ेगा, तो टेम्पो लूज हुआ और इमीडिएटली यहाँ पर अर्जुन को क्वीन एफ टू एक्टिवेट करने का मौका मिल गया। एफ सेवन पर रोकना जो है वो थोड़ा सा मुश्किल काम है। तो आ, उन्होंने क्या किया, यहाँ पर रुक एच सेवन एक डिसेंट मूव रहता था जिससे आप थोड़ा थोड़ी देर रोकने की कोशिश कर सकते हो, बट उसके बाद भी नाइट एफ फोर के बाद थोड़ा सा परेशानी जो थी थी तो उन्होंने क्या किया, रुक बी एट खेला। उन्होंने बोला कंटिन्यू मेट लगाते हैं। अब यहाँ पे काउंटर अटैक अलाउ किया, जैसे अलाउ किया अर्जुन का queen F seven, bishop E seven, तो नाइट सी फाइव चेक आया, किंग डी एट गए। अभी आइडिया ये था कि अगर आप डायरेक्ट मारते हो तो किंग एफ एट सी एट चला जाएगा और फिर चेक देना थोड़ा मुश्किल है, तो और वहाँ पे मात लगी हुई है। तो उन्होंने खेला यहाँ पे क्वीन इंटू जी सिक्स और जी सिक्स के स्क्वायर से बी वन को कवर कर लिया अर्जुन ने, तो मेट रुक गई और अभी बी सिक्स मर रहा है। तो यहाँ पे आ, क्या करते हैं तो काफ़ी सोचने का, यहाँ पे कार्लसन फंस गए थे और ऑलरेडी अर्जुन को थोड़ा सा एज आ गया था, क्योंकि आप देखिए कि यहाँ पे आपके पास जो है दो दो और ये पॉन भी अगर मरेगा तो ये जो दो पॉन है काफ़ी डेंजर हो रहे थे और ये पॉन अलग मर रहा था। तो उन्होंने यहाँ पे ना नाइट इंटू ई फाइव सेक दिया, सेक नहीं दिया, मतलब कि अगर आप मारोगे तो आपका नाइट मर रहा है। तो यहाँ पर पहले ही दिया उन्होंने, चेक दिया, knight into E six, king आता है D seven, so now D into E five, queen into E six. यहाँ पे भी एक्सचेंज कर सकते हैं, लेकिन अर्जुन ने यहाँ पे बहुत एक स्मार्ट मूव खेला, क्वीन ई फोर। अभी थ्रेट क्या है, बिशप इंटू सी फोर। अगर आप बिशप इंटू सी फोर मारोगे तो क्वीन सी फोर, क्योंकि ये पॉन पिन है रुक के खिलाफ। तो उन्होंने किंग सी सिक्स खेला मैग्नस कार्लसन ने। अब क्वीन एफ फाइव रख दिया एक्सचेंज करने के लिए। Okay, queen into F five, knight गया ऊपर बिशप पर अटैक करते हुए, बिशप सी फाइव आया। ये आप लोग सोच रहे होंगे कि पॉन से क्यों नहीं मारा, बट नाइट से मारने का आइडिया ये है कि ये पॉन भी मार लेना है। तो उन्होंने खेला बिशप सी फाइव, नाउ उन्होंने मार दिया बिशप इंटू एच सिक्स और तीन तीन पास पॉन यहाँ पर अर्जुन के पास हो गए थे। पोजीशन यहीं पे विनिंग हो गई थी, लेकिन मैग्नस कार्लसन को हराना कोई आसान काम तो है नहीं। कार्लसन ने खेला यहाँ पे A three, now bishop into C four. इस बिशप को सॉरी इस नाइट को एलिमिनेट करना बहुत ज़रूरी था क्योंकि नाइट आपको काफ़ी परेशान कर रहा था। तो बिशप इंटू सी फोर, अब वो बिशप वहाँ पे है जरूर लेकिन कुछ हो नहीं रहा क्योंकि ये रुक जो एच टू पे बैठा है वो बराबर सब स्क्वायर जो है वो पकड़े हुए है ताकि ये रुक वगैरह की एंट्री जो है वो ना होने पाए। और अपना पॉन पुश किया, E six, rook H E eight, rook E one से सपोर्ट लगाया। अब इन्होंने खेला बिशप डी थ्री, नाइट पर अटैक, तो यहाँ पर नाइट डी फोर खेला, चेक दिया। ऑलमोस्ट फोर्स था यहाँ पर कार्लसन के पास चुनने के लिए कि भाई अगर इसको अपोजिट कलर बिशप में आखिरी चांस है वही है, तो ये मार दिया बिशप से D four, C D four. Now ये आया रुक बी फोर, डी फोर पर अटैक करते हुए। सो नाउ यहाँ पे खेला रुक एच थ्री और अटैक किया इस बिशप के ऊपर। उन्होंने बिशप को लेके गए ई फोर, यहाँ पर अर्जुन ने रुक इंटू ए थ्री मार दिया, इन्होंने रुक इंटू ई सिक्स मारा। लेकिन इसके बाद अब अर्जुन का आइडिया था, उन्होंने बिशप एफ फोर खेला। अभी आइडिया ये है कि रुक से चेक देके सी वाला पॉन मार लेंगे और ये दो पास्ट पॉन तो हैं ही अपने पास। यहाँ पर रुक इंटू डी फोर अलाउ किया, बट जैसे ही रुक सी वन चेक दिया, ये वो मोमेंट था जहाँ पर मैग्नस कार्लसन ने फाइनल मिस्टेक कर दी और काफ़ी झुंझलाते हुए भी दिखाई दिए थे लाइव में। उन्होंने यहाँ पे उनको किंग बी फाइव खेलना था, हालांकि ये भी वाइट का विनिंग है, लेकिन रुक सी फोर खेल के उन्होंने बिल्कुल आसान बना दिया अर्जुन के लिए, क्योंकि rook into C four, D into C four, rook A six check, king B D five, दूसरा रुक भी एक्सचेंज हुआ। और अब आपको मैं बताता हूँ एक कॉन्सेप्ट। कॉन्सेप्ट ये कहता है कि अगर अपोजिट कलर बिशप में आपके पास बोर्ड के दोनों साइड पॉन हो तो हंड्रेड परसेंट विन है, क्योंकि वो दोनों साइड के पॉन को नहीं रोक सकता, बिशप एक ही साइड के पॉन को रोक सकता है। और वही हुआ, उसके बाद अर्जुन ने king B two, bishop F three, so G five, Y C five, king C three, king D five, so now G six, king वापस गया ई सिक्स, तो जी सेवन, किंग को जाना पड़ा F seven, so bishop E five से सपोर्ट लगा दिया।
बिशप डी फाइव आए तो एच फाइव बढ़ना शुरू किया और यहाँ पर रिज़ाइन करना पड़ गया एक्चुअली में, क्योंकि आप ये दो पॉन संभालोगे तो इसको कौन संभालेगा, ये बिशप कहाँ कहाँ देखेगा, इधर देखेगा कि इधर देखेगा। तो एक मोमेंट ऐसा आएगा कि जब एक पॉन यहाँ पे होगा और एक पॉन यहाँ आके जैसे ही वो आगे बढ़ेगा और आप आ, कोशिश करोगे मारने की ये पॉन पुश होने के बाद, तो वो दोनों जगह जो है वो आप संभाल नहीं पाओगे। और रिजाइन यहीं पे कर दिया Magnus Carlsen ने। चौवनवीं चाल में यहाँ पर अर्जुन एरिगैसी ने फाइनली अपने जीवन में विश्व चैंपियन Magnus Carlsen को पराजित कर दिया और इस युवा खिलाड़ी के लिए ये एक जोरदार वापसी है, एक और एक संदेश है दुनिया भर के लिए कि वो ऐसे खिलाड़ी नहीं हैं जो कि सिर्फ चमके और गायब हो गए, वो ऐसे खिलाड़ी हैं जो अगर उनको प्रॉब्लम आएगा वो काम करेंगे और वो कम बैक करेंगे। तो ये उनकी जो है इच्छा शक्ति का एक नतीजा है और मतलब शानदार, भारत के लिए बहुत ही अच्छी बात है। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। देखते रहिए chess base India. Chess base India के लिए मैं niklesh jain, जय हिंद दोस्तों।